नमस्ते दोस्तों, हेल्दी रहे यूटूब चनल में आपका फिर से स्वागत हैं आज मैं मामार्थ के टीट्रे फेस्वस और स्कीन करेक्ट सिरम के बारे में बात करने वाला हूँ मैंने एक मैने पहले टीट्रे फेश्वास और स्कीन करेश सिरम का अन्बोक्सिंग वीडियो इस चैनल पर दाला हुआ है अगर आपने वो नहीं देखा तो प्लीज एक बार जरूर देख लीजिए उसका लिंग मैंने नीचे डिस्क्रिश्विशन बोक्स में दिया हुआ है अगर हम टीट्रे फेश्वास की बात करें तो पिछले एक मैने से मैं इसे लगा रहा हूँ मैंने इसे चुपा और स्वान दो टाइम यूज़ किया है दोस्तो अगर आपके स्कीन एकने प्रोन है तो यह एक लाजवा फेशों से मैंने कई सारे फेशों यूज़ किया है मगर एसा रिजल्ट मुझे कभी नहीं मिला मेरे चहरे से सिर्फ एक ही मैने में 99% पिमपल कम हो चुके है और इसे लगने के बाद मेरे स्कीन ओइल अप्री रहती है अगर आपके स्कीन भी एकने प्रोन है तो इसे एक बार ज़रूर ट्राइ करजे दोस्तो अब मेरे पिमपल चहरे से काफी कम हो चुके है लेकिन आम तो जानते हैं पिंपल जाते हैं तो एकने मार्क्स और स्कार छोड़ जाते हैं तो अब मैं पिंपल्स के स्कार्स और मार्क्स को दूर करने के लिए पिछले चारपात दिनों से स्कीन करेक्ट फेस सीरम लगाना स्टार्ट किया है मैं पहले अपने पेस को इस तीट्री पेस वच से दो लेता हूँ और फिर यह सीरम अपने पेस पर लगाता हूँ यह सीरम पेस में 30 या 45 सेकर्ड में एपसोर्ब हो जाता है इसे लगाने के बाद आपको गर से बाहर नहीं निकलना है और तुप में नहीं जाना है इसे सुबह और शाम दोर टाइम लगाना है अगर आपको बाहर जाना हो तो संस्क्रीन लगा के जा सकते हैं पर इस गर्मी की मुसम में आप बाहर नहीं जाए तो अच्छा है मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ कि मैंने इस के शोस और सीरम का अन्बोक्सिंग वीडियो इस चैनल पे डाला है उस वीडियो में मैंने इसकी पूरी डिटिल्स दे दी है इसकी प्राइस क्या है इसमें कौन-कौन से इंक्रेडियन है तो आप उसे ज़रूत देख तो दोस्तों आपको यह वीडियो में दीगई जनकरी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देचे नीचे कमेंट कर देचे अपने दोस्तों के साथ शेर कर देचे और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देचे